गुड मॉर्निंग एस्पिरेंट, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाई हूँ जो कि आपके competitive exams में हेल्प करेगा। आज 17 जून 2021 है। फर्स्ट पॉइंट क्या है उस पर नज़र डालते हैं। एग्ज़ाम डेट्स आ गई हैं, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए।
चलिए हम आते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट पर। वो क्या है? ये है बन्नी घा-, घास के मैदान कहाँ पर स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए बन्नी घास के मैदान कहाँ पर है। तो ये कच्छ के रण में हमको देखने को मिलता है। और ये कहाँ पर है? तो ये गुजरात के अंदर है। नेक्स्ट पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। आईसीसी हॉल ऑफ फेम, आपको पता ही है आईसीसी का हॉल ऑफ फेम बहुत ही फेमस है, वर्ल्ड लेवल पर होता है और इसमें गिने चुने लोग को ही शामिल किया जाता है। तो अब सातवें भारतीय हो गए हैं इसमें शामिल होने वाले। तो ये कौन है? बीनू माकांडू हैं और ये सातवें बन गए हैं। ठीक है, जैसे कि इसमें द्रविड़ जी हैं, तेंदुलकर हैं, ठीक है, ऐसे कई सारे फेमस नेम हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ऑपरेशन ओलिविया कहाँ शुरू किया गया है? तो ओलिवर टर्टल होता है एक, पता ही है आपको, और ये हमें ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलता है? उड़ीसा के तटों पर, ठीक है, गहर बीच में देखने को मिलता है। तो उन्हीं के लिए ऑपरेशन ओलिविया चलाया जाता है। तो जब उनका जब ये टाइम आता है, जब उनका हार्वेस्टिंग का समय होता है, तब वो ये हमें इस तरह के ऑपरेशंस देखने को मिलते हैं। चलिए हम आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। ये क्या है? ये है किस आईआईटी ने पहला विद्युत मुक्त, विद्युत मुक्त सीपीएपी उपकरण, जिसका नाम क्या है, जीवन वायु, विकसित किया है। तो ये आईआईटी रोपड़ के द्वारा शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट, अभी आईआईटी रोपड़ बहुत सारे इस तरह के आपको चीज़ें देखने को मिल रही है। तो ये आईआईटी रोपड़ के द्वारा शुरू किया गया है और ये पहला है कि इलेक्ट्रिक फ्री है, अगर इलेक्ट्रिक नहीं भी रहेगी तो भी ये काम करेगा ऑक्सीजन पहुंचाने का। और इसका नाम याद रखिएगा, हो सकता है इसका नाम दे के पूछे कि जीवन वायु क्या है, तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, नेक्स्ट पॉइंट है कि यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, जिसे कि हम ई एस ए के नाम से जानते हैं, कहाँ से दुनिया का पहला लकड़ी का उपकरण जिसका नाम क्या है, विशा वुड वुड सेट। तो याद रखिएगा विशा वुड सेट क्या है, किसके द्वारा लॉन्च किया जा रहा है, यूरोपियन यूनियन, यानी जैसे हमारा इसरो है उसी तरह यूरोप का यूरोपियन अंतर, अंतरिक्ष एजेंसी है। तो इसको लॉन्च किया जा रहा है कहाँ से, न्यूजीलैंड से। न्यूजीलैंड के भी दो पार्ट हैं, आपको पता ही है, उत्तरी न्यूजीलैंड, दक्षिणी न्यूजीलैंड। तो उत्तरी न्यूजीलैंड से कहते हैं। अगर आपसे पूछे कि कौन से रॉकेट से, तो इलेक्ट्रॉन है इसका नाम, रॉकेट का नाम, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए कौन सा यूटी खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है, यानी कौन सा ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो कि अब खुले में मुक्त हो गया है, तो इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। तो ये होने वाला है कौन सा, लद्दाख। लद्दाख के आपको पता ही है दो डिस्ट्रिक्ट देखने को हमें मिलते हैं। अभी हमने कल परसों भी लद्दाख के बारे में बात की थी ना, तो इसे भी रिवीजन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए किसने गैलफर्ड, गैलफर्ड चैलेंज चेस का खिताब जीता है, तो ये चेस चैंपियन है, ये डी गुडे, गुकेश ने जीता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2020, ये इम्पोर्टेंट है। तो इसमें कौन सा देश शीर्ष पर रहा है, तो इसमें इंडोनेशिया टॉप पर रहा, मतलब द-, जिसको दयालु कहते हैं ना, दयालुता, तो जो सबसे ज़्यादा दानी, दानी कह लीजिए आप, दयालुता दानी वाला, तो वो उसमें सबसे अच्छा कौन का है, तो इंडोनेशिया रहा है। इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है, जकार्ता। और आपको ये भी बात पता है जकार्ता जो है वो डूब रहा है बहुत तेज़ी से, तो इसलिए इसकी कैपिटल शिफ्ट करने की बात कही है कहाँ पे, ईस्ट कालीमंतन में, तो इसको भी याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछे कि भारत का इंडेक्स क्या है, तो देखिए आपके सामने है ये चौ-, फोर्टीन रैंक मिली है इंडिया को, यानी टॉप ट्वेंटी में इंडिया शामिल है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट है कि, अ, किस देश में महात्मा गांधी पुस्तकालय का उद्घाटन किया, ये इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि अभी एस जयशंकर जो हमारे क्या हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इनके पास कौन सा मन-, मंत्रालय है। तो एस जयशंकर अभी या इस देश की यात्रा पे गए हैं, कहाँ पे, केनिया। केनिया की, अ, केनिया की कैपिटल क्या है, नैरोबी। और नैरोबी में किसका हेडक्वार्टर, यूएनईपी यानी यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम का, ठीक है। और अगर डेवलपमेंट का तो न्यूयॉर्क, ठीक। तो इसमें इन्होंने महात्मा गांधी पुस्तकालय का क्या किया है, उद्घाटन किया है, तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए किस राज्य ने वैदिक शिक्षा और संस-, अ, संस्कार बोर्ड का गठन करने का फैसला लिया है, तो ये राजस्थान के अंदर ये किया गया है। कुछ शॉर्ट पॉइंट थे, मैं इसके क्वेश्चंस नहीं बनाई, मुझे लगा कि ज़्यादा बेटर होगा कि आपको, क्योंकि शॉर्ट शॉर्ट चीज़ें थी तो मुझे लगा आपको न्यूज़ ऐसे पॉइंट वाइज दे दूँ। जैसे कि ये है डग डगमारा जल विद्युत परियोजना। तो डगमारा जल विद्युत परियोजना कहाँ पे बनाया जा रहा है? कोसी नदी पे। कोसी नदी कहाँ पे है? बिहार में बह रही है। सिंपल पूछेगा ऐसे ही, ठीक है। डगमारा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? यस, डग डगमारा जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो कोसी नदी पर है। नेक्स्ट है श्री सैलम मंदिर परिषद में खनन किया गया और यहाँ पे तांबे के शिलालेख प्राप्त हुए हैं। तो नॉर्मली आपसे पूछेगा कि कहाँ से शिलालेख प्राप्त हुए हैं तांबे के, तो आपको बताना चाहिए चाहिए श्री सैलम मंदिर। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? तुलु भाषा। नॉर्मली आपसे पूछिएगा तुलु भाषा कहाँ पर, मतलब कौन सी फैमिली से है, तो ये द्रविड़ फैमिली से है। नेक्स्ट पॉइंट है कि नाला, नालबाना पक्षी विहार कहाँ पर है, तो ये चिल्का झील, चिल्का झील मालूम है, ये लैगून है, कहाँ पर? उड़ीसा में, ठीक है। लैगून मतलब जानते हो ना कि ऐसा समुद्री पानी जो कि किसी बड़े गड्ढे में या क्रेटर टाइप में आके फंस जाए और जा ना पाए, तो उसी वो क्या, क्या बन जाता है? लैगून बन जाता है। तो चिल्का झील क्या है? लैगून है, ठीक, इसे याद रखिएगा। और अभी एक और पॉइंट आया था कि आपका अंडमान निकोबार में कितने द्वीप हैं, ठीक है, न्यूज़ में आया, तो याद रखिएगा फाइव हंड्रेड, सॉरी मैं इधर लिख दे रही हूँ, फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू द्वीप्स हैं इसके पास, ठीक। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। तो ये थे कुछ important point. I hope video पसंद आया होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।